अरे दिलशाद और मैं पोल्स अपार्ट लेकिन दोस्ती बहुत हमारी रही हमेशा फिसे दादो आज से पहले मैंने आपको इतना खुश कभी नहीं देखा हाँ तो क्यों ना हो बच्पन की दोस्त इतने सालम बाजू मिली है उनको आप बिल्कुल सही और दादो ने पूरा एक घंटा कॉल पर बात किये उनसे और शायद उन्होंने पने पोते की बर्दे पे इन्वाइट भी किया दादो को अच्छा रेली तो बता देना आपने कब जाना है मैं ड्रॉप कर दूँग आपको तुम क्यों छोड़ोगे दो दो ड्राइवर हैं घर में किसी के साथ भी चली जाओंगे मैं ऐसी क्या बात है अरे सवाल ही पैदा नहीं होता मैं खोड ड्रॉप करने जाओंगा आपको चलो सावे भाई क्या बात है बहुत खुश रहें आप नहीं मैं तो रोजी खुश होता हूँ लेकिन आज कोई खास बात है लेट मी गैस कोई लड़की तो नहीं पसंद आगई आपको पकड़े गए अब तो या फिर तानिया से शादी का फैसला कर लिया आपने तो मैं बहुत जल्दी है हाँ तो क्यों ना हो बहन तुमारी जल्दी तो हो कि उसे बिल्कुल दादू बहुत बड़ा मस्ला है दावे भाई पहले बताना पड़ेगा हाँ ओके ओके खाला फरीडा का नाम लिख लिए है दादी हाँ नफीसा का नाम भी फैरेस में जरूर लिखना अब दादी आपने बताया नहीं कि आपकी दोस्त इतनी अमीर कुमीर है हम उनको पहले ही दावत नावा देते हैं स्पेशल वाला अपना स्पेशल एतमाम करना है तुमने स्पेशल गेस्ट के लिए ठीक है हाँ भाई बड़े पैसे वाले लोग लग रहे हैं परना आजकर के दौर में बगैर मतलब के तो कोई किसी को धेला भी नहीं देता हस्पिताल कबिल और दवाईयों के पैसे कर्ज के तौर पे लिया है इसलिए वो उन्हें लोटाने होंगे हाँ भई पता है पता है तुमने क्या करना है हमने ही करना है सब कुछ लेकिन न मेरे बच्चे की सालगिरा होने दो पीट काटके घर का पुरा करते लेकिन बच्चे करना दिर नहीं मार सकते लेकिन दाटी आपको तो पता है कि पता है पता है सबको अपने मतलब की बात पता होती भी खुशी की बाते हो रही है तहां कर्जे और उधान लेकर आगई हो बीच में सारा मूड़ी खराब कर दी है मेरे तुम्हारी इनी हिमाकतों पे हुस्सा आता है मौका महल देख कर बात करना सीखो सीखो, सीख इना ले जाओ जाकर हाणी देखो लगना जाए और सुनो, आटा भी गून लेना टोलूँगी मैं कोड़ी कर लूँगी वो कोर्मा में बदाम डाले है वो अच्छा रगे कादरा हाँ हाँ वो हनीव को बुला ले ना बहुत अच्छा कोड़ा बहुत बदामो वाला कोर्मा चुटे बड़े लोका रहे है तो टाइनी जोना चाहिए